हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से पार्ट नंबर फिफ्थ यहाँ पर करेंगे। मॉडर्न इंडिया की हमारी सीरीज चल रही है, इसमें हम लोग चैप्टर वाइज एमसीक्यूज कर रहे हैं स्पेक्ट्रम के। A brief history of modern India काफ़ी इंपॉर्टेंट किताब आती है मॉडर्न हिस्ट्री की, उसको यहाँ पर कंप्लीट कर रहे हैं। पार्ट नंबर फिफ्थ है ये। जल्दी ही इंग्लिश की सीरीज शुरू हो जाएगी, बस जल्दी जल्दी मैं कहता जा रहा हूँ, बस जैसे ही कंप्लीट होगी हिंदी की, इंग्लिश की सीरीज भी हम लोग शुरू इसमें करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग शुरुआत कर लेते हैं जहाँ से हमने छोड़ा था अपना प्रश्न। प्रश्न नंबर टेन है, इसमें अठारह सौ बानवे काउंसिल अधिनियम के बारे में कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत यानी कि रॉन्ग है, हमको देखना है। पहला स्टेटमेंट हमारा है कि प्रतिनिधित्व का सिद्धांत इसमें पेश किया गया था, रिप्रेजेंटेशन इसमें पेश किया गया था क्या। दूसरा यहाँ पर है कि बजट पर केवल चर्चा नहीं की जा सकती थी, केवल मत दिए जा सकते थे। क्या ये सही, क्या ये गलत है? पूरक से यानी सप्लीमेंट्रीज जो होते थे मीटिंग में, उनसे प्रश्न पूछा जा सकता था, न, ना तो प्रश्न पूछा जा सकता था और ना ही किसी प्रश्न के उत्तर पर चर्चा की जा सकती थी। नीचे दिए गए कोड के हिसाब से कौन सा यहाँ पर सही है? इसमें उत्तर नंबर सी सही है, यानी कि इसमें कौन सा गलत है? इसमें केवल दूसरा गलत है, इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो रॉन्ग है। बजट पर केवल चर्चा, आ, बजट पर मत नहीं दिए जा सकते थे सप्लीमेंट्रीज के द्वारा, लेकिन चर्चा इसमें की जा सकती थी। तो हम देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। अब काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे के बारे में अगर हम बात कर लें तो मुख्य प्रावधान जो इसमें आपके निकल करके आते हैं, इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल और प्रांतीय विधान परिषदों में अतिरिक्त सदस्यों की संख्या बढ़ाई गई थी। तो इसका मतलब जाहिर सी बात है रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाया गया था। इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में अब गवर्नर जनरल के अलावा दस से अब सोलह गैर अधिकारी बढ़ा दिए गए थे। पहले यहाँ पर नॉन ऑफिशियल मेंबर होते थे दस, अब हो गए थे इस एक्ट के हिसाब से सोलह। आगे अगर हम देखें तो भारतीय विधान परिषद के गैर सरकारी सदस्यों को बंगाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स और प्रांतीय विधान परिषदों द्वारा नॉमिनेट किया गया था। सदस्यों की सिफारिश यानी कि उनका नॉमिनेशन कहाँ से हुआ था? विश्वविद्यालयों से, नगर पालिकाओं से, जमींदारों में से और वाणिज्य मंडलों के द्वारा। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग कह सकते हैं कि प्रतिनिधित्व के सिद्धांत की शुरुआत की गई थी। बजट पर चर्चा हो सकती थी, प्रश्न भी पूछे जा सकते थे, हालांकि हम ऑफिशियल मेंबर्स के बारे में भी बात कर रहे हैं। सीमाओं के बारे में अगर बात कर ले, लिमिटेशंस क्या थी कि अधिकारियों ने परिषद में अपने बहुमत को बनाए रखा और इस प्रकार गैर आधिकारिक यानी नॉन ऑफिशियल मेंबर थे, उनकी आवाज़ अप्रभावी ही रही। जो रिफॉर्म्ड लेजिस्लेटिव काउंसिल थी, इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल, अपने कार्यकाल के दौरान 1909 तक औसतन एक वर्ष में केवल तेरह दिनों की मीटिंग होती थी और उसमें भी औपचारिक अनौपचारिक जो भारतीय सदस्य होते थे उनकी संख्या बहुत कम होती थी, 24 में से केवल पाँच जो है उपस्थित रहते थे। तो आप देख रहे हैं कि खाली नाम के लिए रिप्रेजेंटेशन बढ़ाया गया था। बजट को ना तो वोट दिया जा सकता था नॉन ऑफिशियल मेंबर के द्वारा और ना ही नॉन ऑफिशियल मेंबर यहाँ पर बजट के अमेंडमेंट को प्रस्ताव या प्रपोज कर सकता था। तो कथन नंबर दो गलत है यहाँ पर। अनुपूरक यानी कि सप्लीमेंट्री जो होते थे वो ना तो प्रश्न का जवाब देते थे और ना ही चर्चा में शामिल होते थे। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे क्वेश्चन की, ये भी इसी से रिलेटेड है। काउंसिल अधिनियम अठारह सौ बानवे के संबंध में कौन सा करेक्ट है, अब हमको सही वाला बताना है।
तो पहला स्टेटमेंट हमारा यहाँ पर ये कहता है कि अठारह सौ बानवे में परिषदों के सुधारों का कांग्रेस के अधिवेशनों में स्वागत किया गया, क्या ये सही है? राष्ट्रवादियों ने कनाडा और ऑस्ट्रेलिया के स्वशासित उपनिवेशों यानी कॉलोनीज की तर्ज पर स्वशासन की मांग की, ठीक है। कौन सा यहाँ पर सही है? तो इसमें केवल दूसरा सही है, ठीक है, पहला बिल्कुल गलत है। स्वागत बिल्कुल नहीं किया गया था कांग्रेस के द्वारा इस डिसीजन का, बल्कि कहा गया था कि ये बिल्कुल छलावा हुआ है हमारे साथ। शुरुआती राष्ट्रवादियों ने लोकतांत्रिक स्व सरकार के दीर्घकालिक उद्देश्य के साथ काम करना शुरू किया था। संवैधानिक सुधारों के लिए उनकी मांगों को अठारह सौ बानवे भारतीय परिषद अधिनियम के रूप में स्वीकार किया गया था, लेकिन आपने देखा उसमें प्रावधान किस तरीके के हैं, अनौपचारिक को कोई भी यहाँ पर उनको पावर्स नहीं दिए गए। कांग्रेस के सत्रों में इन सुधारों की कड़ी आलोचना की गई थी, ठीक है, जहां राष्ट्रवादियों ने उनके साथ असंतोष जताया था और बिल्कुल इसको सीक्रेट नहीं रखा था कि वो लोग इससे नाखुश हैं इस काउंसिल अधिनियम से। अब वे चुने गए भारतीयों की बहुमत की मांग कर रहे थे। बजट पर भारतीयों यानी कि नॉन ऑफिशियल मेंबर्स का भी नियंत्रण हो, केवल चर्चा नहीं बजट की वोटिंग भी भारतीय कर सकें, ठीक है। और बजट में संशोधन करने की शक्ति मांगी थी। उन्होंने एक स्लोगन दिया था, प्रतिनिधित्व के बिना कोई कराधान नहीं, यानी कि नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। इस वजह से कथन नंबर एक बिल्कुल गलत है कि कांग्रेस ने स्वागत किया था इसका। धीरे धीरे संवैधानिक मांगों के दायरे को बढ़ाया गया। दादा भाई नौरोजी 1904 में, गोपाल कृष्ण गोखले 1905 और लोकमान्य तिलक 1906 में इन्होंने कनाडा और ऑस्ट्रेलिया की स्वशासित कॉलोनियों की तर्ज पर स्वशासन की मांग की। साथ ही फिरोज शाह मेहता और गोखले जैसे नेताओं ने सरकार की नीति और प्रस्तावों की कड़ी आलोचना भी की, ठीक है। तो ये काउंसिल एक्ट के बारे में आपको काफी कुछ चीजें समझ में आ गई होंगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारा कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी मांगों को कांग्रेस के नरमपंथियों द्वारा आगे रखा गया था, यानी कि मॉडरेट्स ने क्या मांग की थी, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वाले को बता देते हैं मॉडरेट्स ने क्या डिमांड रखी थी। सरकारी सेवाओं का भारतीयकरण हो, क्या ये डिमांड थी मॉडरेट्स की। एक आक्रामक विदेश नीति का समर्थन जिसके परिणाम स्वरूप बर्मा का राज्य हरण यानी कि एनेक्सेशन हुआ। अन्य ब्रिटिश विदेशी उपनिवेशों में भारतीय श्रम के लिए बेहतर उपचार की मांग की, क्या कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर आपका करेक्ट है बताना है आपको। तो नीचे दिए गए कोड के हिसाब से हम देखेंगे इसमें केवल बी करेक्ट है, यानी कि पहला और तीसरा स्टेटमेंट करेक्ट है। कौन सा करेक्ट है? ये वाला करेक्ट है और ये वाला करेक्ट है। सेकंड वाला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ठीक है। राज्य हरण की नीति जो कि आक्रामक थी अंग्रेजों की, उसका साथ नहीं दिया था किसने? मॉडरेट्स ने। तो हम मॉडरेट्स की क्या क्या मांगे थी? सरकारी सेवाओं का भारतीयकरण हो, इंडियनाइजेशन ऑफ civil services हो, ब्रिटिश सिविल सेवकों को अधिक वेतन दिया जाता था, भारतीयों को सिविल सेवा में शामिल करना आर्थिक आधार पर तर्क संगत था कि यहाँ के भी लोग अगर शामिल होंगे तो बेहतर तरीके से गवर्नेंस हो पाएगी। अब विधायिका को यहाँ पर कार्यकारी कारों से अलग करने की मांग की गई थी, जुडिशरी को यहाँ पर एग्जीक्यूटिव से बिल्कुल अलग किया जाए, मॉडरेट्स की मांग थी। नंबर दो, एक दमनकारी और अत्याचारी नौकरशाही और एक महँगी और समय लेने वाली न्यायिक प्रणाली की आलोचना की थी, जो अभी भी खैर है भारत में। इसमें न्यायिक प्रणाली बहुत स्लो है तो उसमें भी इसकी मांग की गई थी कि इसको हटाया जाए। एक आक्रामक विदेश नीति की आलोचना की गई थी, ना कि उसका समर्थन किया गया था। आक्रामक विदेश नीति फॉलो कर रहे थे अंग्रेज़, बर्मा को इन्होंने एनेक्स कर लिया था, इसके खिलाफ थे मॉडरेट्स की ऐसा नहीं करना चाहिए था। अफ़गानिस्तान पर हमला किया गया था और उत्तर पश्चिम में आदिवासियों का दमन हुआ था, इसके भी खिलाफ थे मॉडरेट्स। और इन सभी की कीमत चुकाई थी भारतीय खजाने ने। बहुत सारे सैनिक लगते थे और युद्ध में बहुत सारा खर्चा होता था, इसके खिलाफ थे मॉडरेट्स। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कल्याणकारी योजनाओं पर व्यय में वृद्धि करने की मांग की गई थी कि जहाँ पर युद्ध में खर्चे किए जा रहे हैं उसकी जगह यहाँ पर प्राथमिक और तकनीकी सिंचाई और सुधार में कृषि में सुधार के लिए किसानों को कृषि बैंक आदि यहाँ पर स्थापित करने में मदद की जाए। अन्य ब्रिटिश उपनिवेशों यानी कि अन्य जो ब्रिटिश कॉलोनीज थी विदेशों में, उनमें भारतीय श्रम के बेहतर उपचार की मांग की, जहाँ उन्हें उत्पीड़न और नस्लीय भेदभाव का सामना करना पड़ रहा था। ब्रिटिशर्स ने अपनी अन्य कॉलोनीज में विदेशों में भारतीयों को भेज रखा था लेबरर्स के रूप में, लेकिन वहाँ पर उनके साथ नस्लीय भेदभाव हो रहा था और उनका उत्पीड़न भी हो रहा था। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला हमारा क्वेश्चन है, इसमें हमको सही तरीके से मैच करवाना है। ये मैचिंग का क्वेश्चन है जो कि काफ़ी सारे आते हैं। इसमें क्या क्या चीज़ मैच करवानी है, एक तरफ यहाँ पर एक सिद्धांत लिखे हुए हैं आइडियोलॉजीज, और दूसरी तरफ है यहाँ पर जो उसको मानते थे, सिद्धांत और संस्थापक। तो सुरक्षा वाल्व सिद्धांत जिसको सेफ्टी वाल्व थ्योरी बोलते हैं, षड्यंत्र सिद्धांत और लाइटनिंग कंडक्टर थ्योरी, तो कौन कौन इसको फॉलो करते थे? सही कोड क्या है? सही कोड है दूसरा ही, यानी कि जो ये षड्यंत्र का सिद्धांत है वो आरपी दत्त से संबंधित है और बाकी यहाँ पर गलत हैं जो मिलाए गए हैं। Lightning conductor theory Lala Lajpat Rai की नहीं थी, सुरक्षा वाले सिद्धांत जी के गोखले का नहीं था। तो देख लेते हैं और किसका था। आईएनसी के संस्थापक और प्रमुख विश्वासी की बात कर लेते हैं। तो सुरक्षा वाल्व थ्योरी किसने प्रपोज की, मतलब कौन इसका समर्थन करता था? लाला लाजपत राय, ठीक है, कि अंग्रेज एक सुरक्षा वाल्व के रूप में कांग्रेस का इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर उसकी स्थापना एक सुरक्षा वाल्व के तहत की गई है। कौन बिलीव करता था? लाला लाजपत राय। षड्यंत्र का सिद्धांत ये किस, कौन इस पर बिलीव करता था? आरपी दत्त। और लाइटनिंग कंडक्टर थ्योरी इस पर कौन बिलीव करता था? गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। हम लोग बढ़ते हैं आगे। अब हम अध्याय 12 पर आ चुके हैं, मिलिटेंट नेशनलिज्म का युग 1905 से लेकर 1909 तक, ठीक है। इस पर पहला क्वेश्चन है हमारा, औपनिवेशिक युग में प्रगतिशील लेखकों का आंदोलन क्या था? ठीक है, मैं प्रगतिशील लेखकों के आंदोलन के बारे में बात करनी है। क्या था एग्जैक्टली? क्या ये असहयोग आंदोलन के तत्काल बाद साहित्य आंदोलन शुरू हुआ था? ये था। अमेरिका में गदर पार्टी का एक विभाजन समूह था, डिवीजन ग्रुप था क्या? रूस में बोल्शेविक क्रांति के बाद एक कम्युनिस्ट समूह का उदय हुआ था, ये क्या था ये? और या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो क्या था? तो ये तीनों ही नहीं थे, ठीक है।
कोई भी नहीं था ये। प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन के बारे में अगर हम बात कर लें तो इसमें अंजुमन तरक्की पसंद मुसनाफिन ए हिंद या प्रगतिशील लेखक भारत का आंदोलन इसका नाम था, ठीक है। आंदोलन पूर्व विभाजन ब्रिटिश भारत के एक प्रगतिशील साहित्यिक आंदोलन था। इस लेखक समूह की कुछ शाखाएँ भारत और पाकिस्तान के अलावा पूरी दुनिया भर में मौजूद थीं उस समय। तो प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन था ये, और ये समूह जो है, ये ग्रुप जो है साम्राज्यवाद विरोधी था, वाम उन्मुख था, और उन्होंने अपने लेखन के माध्यम से सभी मनुष्यों में समानता की वकालत करने के लिए प्रेरित किया और कोशिश की कि समाज में सामाजिक न्याय और पिछड़ेपन पर हमला किया जा सके, ठीक है। तो प्रोग्रेसिव आप नाम ही से समझ गए होंगे, अपनी राइटिंग से प्रोग्रेस करना चाहते थे यहाँ पर। लंदन में इंडियन प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? 1935 में। प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन, एसोसिएशन की स्थापना इंडिया में कब हुई थी? 1936 में कोलकाता में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, बस इतना आपको ध्यान में रखना है प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन के बारे में। अगला क्वेश्चन है हमारा कि लाला लाजपत राय के बारे में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला कथन है हमारा कि वह दयानंद सरस्वती के साथ एंग्लो वैदिक स्कूल के सह संस्थापक थे। दूसरा है, क्या वह पंजाब नेशनल बैंक के सह संस्थापक थे? वह कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं रहे। तो कौन सा कथन यहाँ पर रॉन्ग है? ठीक है, रॉन्ग बताना है यहाँ पर। तो रॉन्ग कौन सा है? रॉन्ग है बी, यानी कि एक और तीन कथन यहाँ पर रॉन्ग है। कौन सा? ये वाला रॉन्ग है और ये वाला रॉन्ग है। ये वाला करेक्ट स्टेटमेंट है, पंजाब नेशनल बैंक के संस्थापक थे, ये करेक्ट है। तो और भी देख लेते हैं इसके बारे में, अगर रॉन्ग है तो उसको राइट कैसे करेंगे। कथन तीन इसलिए गलत है क्योंकि 1988 से उन्नीस सौ नवासी के बीच वे आईएनसी के वार्षिक सत्र के लिए प्रतिनिधि थे और उन्हें वहां पर राष्ट्रपति चुना गया था। प्रेसिडेंट ये रहे हैं कांग्रेस के, ऐसा नहीं है कि लाला लाजपत राय कभी प्रेसिडेंट कांग्रेस के रहे नहीं, रहे हैं। 1920 में कलकत्ता के विशेष सत्र में उन्होंने राष्ट्रवादी दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल की स्थापना में मदद की थी और दयानंद सरस्वती, जो कि आर्य समाज के संस्थापक थे, उसके अनुयायी बन गए थे। वह न केवल इसके सह संस्थापक थे बल्कि पंजाब नेशनल बैंक के संस्थापक भी थे। मैडम भीखाजी कामा के बारे में बात कर लेते हैं, कुछ फैक्ट्स आपको जानने चाहिए इनके बारे में। क्या उन्होंने पेरिस इंडियन सोसाइटी की स्थापना की थी? पहला फैक्ट। दूसरा फैक्ट है, वह इंडियन होम रूल सोसाइटी के महासचिव के रूप में कार्य कर चुकी हैं। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है? यहाँ पर करेक्ट है आपका ऑप्शन नंबर सी, दोनों ही यहाँ पर करेक्ट हैं, दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर हमारे करेक्ट हैं। तो कथन एक इसलिए सही है क्योंकि उन्होंने रेवा भाई राणा और मुंकेर शाह बुर्जोरजी गोदरे के साथ मिलकर के पेरिस इंडियन सोसाइटी की स्थापना की थी, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ब्रिटिश समिति के अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी के निजी सचिव के रूप में कार्य किया था। कामा ने नौरोजी और सिंह रेवा भाई राणा के साथ 1905 में बर्मा की इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की थी, ठीक है।
ये बर्मा गलत आ गया यहाँ पर, ये नहीं होगा। ग्रेट ब्रिटेन से स्वायत्तता, मानवाधिकार और समानता के लिए उनकी अपील में उन्होंने जो झंडा फहराया था, उसे उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता का झंडा कहा था, flag of independence. Question number four है हमारा इसमें कि निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्र कालानुक्रमिक सॉरी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में यहाँ पर लगाना है कुल मिलाकर के, कालानुक्रमिक क्रम में लगाना है। तो नाटू भाइयों का निर्वसन पहले हुआ था क्या? डब्ल्यू सी रैंड की हत्या और आधिकारिक रहस्य अधिनियम और भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम। तो कौन सा यहाँ पर सबसे पहले, कौन सा बाद में हुआ था? तो कौन सी घटनाएँ पहले टू वन थ्री फोर के हिसाब से लगेंगी, ठीक है? टू वन थ्री फोर यानी कि सबसे पहले डब्ल्यू सी रैंड की हत्या हुई थी, फिर यहाँ पर नाटू भाइयों का निर्वसन हुआ था, फिर आधिकारिक रहस्य अधिनियम आया था और फिर बाद में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम आया था। इस हिसाब से चलेगा मामला। तो देख लेते हैं कुछ चीज़ें। नाटू बंधुओं को बिना मुकदमे के निर्वासित कर दिया था विदाउट ट्रायल, और तिलक और अन्य को राजद्रोह के आरोप में कैद कर लिया गया था, ठीक। उसके बाद आईपीसी की धारा 124 ए के तहत दमनकारू दमनकारी कानून आईपीसी धारा एक सौ छप्पन ए को नए प्रावधानों के साथ प्रवर्धित किया गया था, यानी कि आईपीसी कानून एक सौ छप्पन ए में नए प्रावधान बढ़ाए गए थे, इसको और मजबूत किया गया था, ठीक है। अठारह सौ निन्यानवे में कलकत्ता निगम में भारतीय सदस्यों की संख्या कम हुई थी। 1904 में आधिकारिक राज अधिनियम या सीक्रेट एक्ट ने प्रेस की स्वतंत्रता पर अंकुश लगाने का काम किया था। राज यानी कि सीक्रेट है यहाँ पर, ठीक है। भारतीय विश्वविद्यालय भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम ने विश्वविद्यालयों पर अधिक सरकारी नियंत्रण सुनिश्चित किया, जिसे उन्होंने राजनीतिक क्रांतिकारियों के निर्माण वाले करने वाले कारखाने के रूप में वर्णित किया, ठीक है। उसके बाद अब अगले क्वेश्चन पर हम लोग आ जाएँगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारा, ब्रिटिश सरकार अठारह सौ सत्तावन के युद्ध के बाद शिक्षा विशेष विशेष रूप से बड़े पैमाने पर और तकनीकी तकनीकी शिक्षा के प्रसार को दबा रही थी क्या? दूसरा स्टेटमेंट है कि नरमपंथियों यानी मॉडरेट्स का मानना था कि जनता को औपनिवेशिक सरकार के खिलाफ लड़ाई में शामिल होना चाहिए था। नरमपंथियों को भरोसा था कि जनता आज़ादी जीतने के लिए आवश्यक अपार बलिदान करने में सक्षम है। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है? यहाँ पर हमारा बी आंसर सही है, यानी कि ये स्टेटमेंट और ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। ये रॉन्ग है बिल्कुल, और ये वाला रॉन्ग है। ये इसलिए रॉन्ग है क्योंकि नरमपंथियों को ऐसा विश्वास नहीं था कि किसको था, एक्सट्रीमिस्ट को, यानी कि चरमपंथियों को। चरमपंथियों को भरोसा था कि जनता आज़ादी की लड़ाई जीतने में सक्षम है और अपार बलिदान जो भी लगेगा वो जनता कर सकती है। अब पहला स्टेटमेंट सही है, ब्रिटिश शासन तब सामाजिक और सांस्कृतिक रूप से प्रगतिशील नहीं रहा था। अब कब से? आज़ादी की लड़ाई के बाद, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद, विशेष रूप से बड़े पैमाने पर और तकनीकी शिक्षा के प्रसार को अंग्रेज दबा रहे थे।
इसलिए कथन एक सही है। आत्म प्रयास पर विश्वास बढ़ रहा था। तिलक और बिंदो विपिन चंद्र पाल ने बार बार राष्ट्रवादियों से भारतीय चरित्र और क्षमता पर भरोसा करने का आग्रह किया था, ठीक है। एक भावना ने बल प्राप्त करना शुरू किया था कि जनता को औपनिवेशिक सरकार के खिलाफ लड़ाई में शामिल होना पड़ेगा, क्योंकि वे स्वतंत्रता जीतने के लिए अपार बलिदान करने में सक्षम थे। इसलिए कथन दो और तीन सही है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात कर लें निम्नलिखित घटनाओं को कालानु कालानुक्रमिक क्रम, क्रम में लगाना है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है, ठीक है, कालानुक्रमिक क्रम में लगाना है, ठीक है। इसका सही प्रोनाउंसिएशन ये है। रंपा विद्रोह इथोपिया पर, इथोपिया की इटली पर जीत, बोअर का युद्ध रूस पर जापान की जीत। तो कौन सा यहाँ पर पहले हुआ था, कौन सा बाद में हमको बताना है। तो यहाँ पर सही ऑप्शन है आपका डी, यानी कि टू थ्री फोर वन के हिसाब से यहाँ पर घटनाएँ हुई थी। सबसे पहले क्या हुआ था, इथोपिया की जीत, और फिर आपका बोअर युद्ध हुआ था, फिर रंपा विद्रोह हुआ था, और फिर बाद में रूस पर जापान की जीत हुई थी। देख लेते हैं इनके क्या आफ्टर मैथ थे। सबसे पहली बात कर ले इथोपिया के युद्ध के बारे में। इथोपिया युद्ध बोअर, इथोपिया का इटली पर जीत, बोअर युद्ध द्वारा इतालवी सेना की हार, जहां ब्रिटिशों को उलटफेर का सामना करना पड़ा, जापान से हार रशिया की। इसने ये तय कर दिया था कि यूरोपीय अजेयता एक मिथक रह गई थी, यानी कि ऐसा नहीं कि यूरोप इनविंसिबल है, उसको कोई हरा नहीं सकता है। पहले यही माना जाता था कि यूरोप को कोई नहीं हरा सकता है, लेकिन बोअर के युद्ध में इतालवी सेना हारी, इथोपिया के साथ इतालवी सेना हार गई, और एक बार फिर से जापान ने जब रूस को हरा दिया तो ये हो गया था कि अब मतलब यूरोप कोई इनविंसिबल नहीं है। रंपा विद्रोह एक आदिवासी विद्रोह था, ठीक है। इसका नेतृत्व ब्रिटिश भारत की मद्रास प्रेसिडेंसी की गोदावरी एजेंसी में अल्लूरी सीताराम राजू ने किया था। यह अगस्त में शुरू हुआ था 1922 में, और मई 1924 में राजू को जब पकड़कर उनकी हत्या कर दी गई तब तक ये रंपा विद्रोह चला, ठीक है। हम क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में अब बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या था हमारा? क्वेश्चन नंबर सेवन था कि निम्नलिखित में से कौन भारत की स्वतंत्रता संग्राम के दौरान क्रांतिकारी आंदोलनों की वैध आलोचना नहीं है। क्रांतिकारी आंदोलनों की एक क्रिटिसिज्म यहाँ पर दी हुई है चार पांच पॉइंट में, तो कौन सी यहाँ पर वैलिड क्रिटिसिज्म नहीं है ये बताना है, वैध आलोचना, वैलिड क्रिटिसिज्म। तो वे मानते थे कि कुछ व्यक्तियों को मारकर विदेश को मुक्त कर देंगे, क्या ये वैलिड क्रिटिसिज्म नहीं है? उन्होंने जनता को एकजुट करने का काम किया और बड़े समूहों में काम किया, क्या ये वैलिड क्रिटिसिज्म नहीं है? वे समझ नहीं सकते थे कि सभी हिंसा के लिए सक्षम नहीं है, मतलब सभी लोग हिंसा के लिए तैयार नहीं है। ये वे हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? क्रांतिकारी आंदोलन और क्रांतिकारियों के बारे में। तो यहाँ पर सही क्रिटिसिज्म कौन सा नहीं है? तो ए वाला पॉइंट यहाँ पर नहीं है, यानी कि जो सेकंड पॉइंट दिया हुआ है कि वे जनता को एकजुट करने में सक्षम नहीं हो पाए थे और उन्होंने कोई बड़े समूहों में काम नहीं किया था। ये एक वैलिड क्रिटिसिज्म नहीं है। बिल्कुल वो एकजुट कर पाए थे और उन्होंने बड़े समूहों में काम किया था। भारतीय स्वतंत्रता के लिए क्रांतिकारी आंदोलन भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का एक हिस्सा है जिसमें क्रांतिकारी गुट ने भूमिगत कार्रवाई की थी। भूमिगत कार्रवाई यानी अंडरग्राउंड एक्शन उनके शामिल थे, क्योंकि अब आईएनसी खुलेआम कर रही थी प्रदर्शन वगैरह, लेकिन क्रांतिकारी अंडरग्राउंड करते थे कानून से छुप करके। अंग्रेज़ शासकों के खिलाफ सशस्त्र क्रांति के सशस्त्र क्रांति में विश्वास करने वाले समूह इस श्रेणी में आते थे, यानी कि आर्म्ड रिबिलियन जो करते थे अंग्रेज़ों के साथ, वो इसमें आते थे क्रांतिकारियों में। राजनीतिक समूह मुख्य रूप से बंगाल, महाराष्ट्र, बिहार और संयुक्त प्रांत और पंजाब में केंद्रित थे। अधिक समूह पूरे भारत में बिखरे हुए थे और इस प्रकार एक असं, एक असंगठित अपील थी। ठीक है। कथन एक और तीन रिवॉल्यूशनरी आंदोलन की वैध आलोचना है। वे हिंसा को स्वतंत्रता प्राप्त करने का साधन मानते थे। कथन दो इसलिए गलत है क्योंकि वे एक बड़े बड़े समूह को एकजुट करने में असमर्थ रहे थे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में वैध आलोचना कौन सी है? ये वाली है और ये वाली है। ये अवैध आलोचना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन उग्रवादी राष्ट्रवाद के विकास के कारण थे या फिर कारक थे? कारक या कारण कौन थे? पहला है कि एक प्रशिक्षित नेतृत्व का उद्भव कारण था उग्रवादी राष्ट्रवाद के विकास का कारण। दूसरा था उपलब्धियों के साथ साथ मॉडरेट के तरीकों से असंतोष की उपलब्धियाँ भी प्राप्त प्राप्त हो रही थी उग्रवादी विचारों से और मॉडरेट के तरीकों से असंतोष था उग्रवादियों में, क्या ये कारण था? तीसरा क्या हो सकता है कि शिक्षा के विकास का प्रभाव जागरूकता और बेरोजगारी में वृद्धि, कौन सा कारण था यहाँ पर? तो तीनों ही सही कारण है, ठीक है। तो उग्रवादी राष्ट्रवाद के विकास में तीनों ही सही कारण है, ये भी, ये भी और ये भी। देख लेते कुछ और फैक्ट्स यहाँ पर। यह एहसास कि ब्रिटिश शासन की वास्तविक प्रकृति शोषक है और ब्रिटिश सरकार वो भी छीन लेगी जो अस्तित्व में है, ये एक कारण था। उग्रवादियों को लगता था कि कुछ देंगे तो नहीं बल्कि और भी छीन लेंगे, और उनके शासन की प्रवृत्ति जो है शोषक है, शोषण करने में विश्वास रखती है ब्रिटिश सरकार। आत्मविश्वास और आत्मसम्मान की वृद्धि हुई थी यहाँ पर। राष्ट्र के शिक्षा के विकास का प्रभाव हुआ था, जागरूकता आई थी और बेरोजगारी में वृद्धि हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव और घटनाएँ जिन्होंने श्वेत यूरोपीय वर्चस्व के मिथक को ध्वस्त कर दिया था, जैसे कि हमने पिछले क्वेश्चन में देखा जो बोअर वार हुई थी, ठीक है, इतालवी सेना की हार हुई थी इथोपिया से, तो ये सब ये जो चीज़ें चल रही थी कि यूरोप इनविंसिबल है, हम इससे युद्ध नहीं कर सकते, इनका मुकाबला नहीं कर सकते हैं, ये सब मिथक जो है वो ध्वस्त होने लगे, ठीक है। और इसमें एक और चीज़ शामिल थी, जापान का उदय, एक एशियाई देश छोटा सा एक औद्योगिक शक्ति के रूप में उभरा था। इटली पर एब्सीनिया यानी इथोपिया की जीत, बोअर वॉर जिसमें अंग्रेजों अंग्रेजों पर पलटवार हुआ था।
अंग्रेज़ों पर पलटवार हुआ था। रूस पर जापान की जीत, ये भी एक कारण था उग्रवादियों के यहाँ पर बढ़ने का, विकास का। पश्चिमीकरण की प्रतिक्रिया थी, कह सकते हैं, जो वेस्टर्नाइजेशन हो रहा था, कहीं ना कहीं इसने प्रभावित किया था। उपलब्धियों के साथ साथ मॉडरेट के तरीकों से असंतोष, ये भी बिल्कुल एक कारण था। कर्जन की प्रक्रिया, प्रतिक्रियात्मक नीतियाँ रिएक्शनरी पॉलिसीज़ जैसे कि कलकत्ता निगम अधिनियम 1899, आधिकारिक गोपनीयता अधिनियम 1904, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 और बंगाल का विभाजन, बिल्कुल ये सब एक कारण थे। विचार के एक उग्रवादी संस्थान का अस्तित्व ये भी था और एक प्रशिक्षित नेतृत्व का उद्भव भी था। क्वेश्चन नंबर नाइन है, अब यहाँ पर हम चरमपंथी विचारधारा के सिद्धांत पर बात करते हैं। क्या थी विचारधाराएँ, क्या आइडियोलॉजीज थी यहाँ पर एक्सट्रीमिस्ट की? विदेशी शासन से घृणा, क्या आइडियोलॉजी थी उनकी? जनता की क्षमता पर अविश्वास ये यहाँ पर था क्या इनके पास आइडियोलॉजी में? लक्ष्य के रूप में स्वराज था क्या इनके पास? प्रत्यक्ष राजनीतिक कार्रवाई और आत्म बलिदान की वकालत क्या उग्रवादी करते थे या उनकी आइडियोलॉजी में शामिल था? तो देखते कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। यहाँ पर एक और एक तीन चार करेक्ट है, दो बिल्कुल इनकरेक्ट है, क्योंकि चरमपंथी विचारधारा का एक प्रमुख तत्व ये था कि उनको जनता पर विश्वास था ना कि अविश्वास। ठीक है, क्या था? विश्वास था, अविश्वास नहीं। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो देख लेते हैं चरमपंथी आइडियोलॉजी में क्या क्या चीज़ें शामिल थी। थोड़ी थोड़ी वैसे स्पेक्ट्रम में बहुत डिटेल में दिया हुआ है। विदेशी शासन से घृणा ये बिल्कुल शामिल थी, जनता की क्षमता पर विश्वास था, अविश्वास नहीं था, इस वजह से कथन दो गलत है। लक्ष्य के रूप में स्वराज था उनके पास और प्रत्यक्ष का राजनीतिक कार्रवाई और आत्म बलिदान की वकालत इन लोगों ने की थी। किसने? चरमपंथियों ने। क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में बात कर लेते हैं। निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है। सेडिशियस मीटिंग्स अधिनियम, आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम, भारतीय समाचार पत्र अपराधों में वृद्धि अधिनियम या भारतीय प्रेस अधिनियम। कौन सा यहाँ पर करेक्ट है? यहाँ पर करेक्ट है हमारा एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यानी कि सबसे पहले ये हुआ था, फिर ये हुआ था, फिर ये हुआ था और ये हुआ था। इनकी डेट से दिखा देते हैं आपको। स्वदेशी आंदोलन के दमन के लिए सरकारी अधिनियम आए थे सबसे पहले। सिडिशियस मीटिंग्स एक्ट आया था, यानी कि देशद्रोही बैठक अधिनियम, आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम आया था, फिर फिर आया था आपका भारतीय समाचार पत्र अपराधों में वृद्धि अधिनियम और फिर विस्फोटक पदार्थ अधिनियम 1908। भारतीय प्रेस अधिनियम सबसे आखिरी में आया था 1910 में, ठीक है। प्रश्न नंबर 11 है, इसमें एक स्टेटमेंट गिवन है। अगर ये कोई कहता है कि सुधारों का ये अध्याय प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से भारत में संसदीय प्रणाली की स्थापना का नेतृत्व करता है तो इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है। ये किसने कहा था? ये कथन स्टेटमेंट किसका है?
ऑप्शन गिवन है Lord Linlithgow, Lord Curzon, Lord Morley या लॉर्ड चेम्सफोर्ड। तो ये किसका है? लॉर्ड मॉर्ले का है। लॉर्ड मॉर्ले का है। किस संदर्भ में इन्होंने कहा था? 1909 के सुधारों के लिए भारतीय राजनीतिक समस्या का कोई मतलब 1909 के जो भी रिफॉर्म्स हुए थे वो भारतीय भारतीय राजनीतिक समस्या का कोई यहाँ पर निपटारा नहीं करते थे, ठीक है, कोई निपटारा नहीं करते थे। लॉर्ड मॉर्ले ने स्पष्ट किया था कि औपनिवेशिक स्व, स्व सरकार जो कि कांग्रेस मांग कर रही है भारत के लिए सही नहीं थी और वो ऐसा लागू नहीं कर सकते हैं। वे भारत में संसदीय या जिम्मेदार सरकार की शुरुआत के खिलाफ थे। उन्होंने कहा कि अगर ये कोई भी कहता है कि सुधारों का ये अध्याय जो यानी कि 1909 के जितने भी सुधार हैं, अगर ये कोई इसको कहता है कि ये सुधारों का अध्याय है और प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से भारत में संसदीय प्रणाली की स्थापना का नेतृत्व यदि कर रहा है, अगर ऐसा कोई मानता है तो मेरा इसके साथ कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 की अगर हम बात कर लें तो इसमें क्या है, इसमें एक बार फिर से आपको 1909 के कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के बारे में बात करना है। तो इसमें उद्देश्य क्या था ये हमको बताना है। What was the objective of nineteen ninety nine constitutional reforms? राष्ट्रवादी रैंकों को विभाजित करना था क्या? भारतीयों में एकता की वृद्धि पर लगाम लगाना था क्या? बंगाल विभाजन को रद्द करने की घोषणा करवाना था क्या या करना था क्या? तो इसमें कौन सा सही है? इसमें क्वेश्चन नंबर वन और टू सही है। राष्ट्रवादी रैंकों को इनको विभाजित करना था, ठीक है, राष्ट्रवादियों में फूट डालनी थी या फिर उनको तितर बितर करना था। भारतीयों में एकता की वृद्धि पर लगाम लगाना था। संवैधानिक सुधार वास्तव में पृथक निर्वाचक मंडल के अप्रिय साधन के माध्यम से राष्ट्रवादियों को विभाजित करके, नरमपंथियों को भ्रमित करके भारतीयों में एकता के विकास पर लगाम लगाना चाहते थे। इसमें पृथक निर्वाचक मंडल यानी सेपरेट इलेक्टोरेट की बात कही गई थी, अगर आपको याद है, अगर आपने पढ़ा है तो। तो इसमें यही था कि उन्होंने एकता को खत्म करने की कोशिश की थी। सरकार ने राष्ट्रवाद के बढ़ते ज्वार के खिलाफ नरमपंथियों और मुसलमानों को यहाँ पर लड़ाने का प्रयास किया था। अधिकारियों और मुस्लिम नेताओं ने जब अलग इलेक्टोरेट्स की बात की तो पूरे पूरे समुदाय की बात की, लेकिन वास्तव में इसका मतलब यही था कि मुस्लिम अभिजात वर्ग को केवल यहाँ पर बेनिफिट्स देकर उनका तुष्टिकरण किया जाए। तो इस वजह से कथन नंबर एक और दो दोनों सही हैं। बंगाल विभाजन को रद्द करने की घोषणा 1911 में हुई थी, 1909 के रिफॉर्म्स से यहाँ पर कोई लेना देना नहीं है। हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में चरमपंथियों के पतन के कारण के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है कि चरमपंथियों का यहाँ पर पतन क्यों हुआ था? क्या तिलक का जेल जाना, उनका, उनको यहाँ पर दोषी ठहराया जाना और उन पर छह साल की सजा की सुनवाई होना, ये कारण था चरमपंथियों के पतन का? लाला लाजपत राय की सक्रिय राजनीति से सेवानिवृत्ति, ये कारण था। अरबिंदो का विदेश चले जाना, ये कारण था, या फिर चरमपंथी एक प्रभावी वैकल्पिक पार्टी का आयोजन करने में सक्षम नहीं हो पाई थी। तो कौन से यहाँ पर सही कारण है डाउनफॉल के? तो एक और चार यहाँ पर सही कारण है, ये वाला करेक्ट मानेंगे हम और ये वाला करेक्ट है।
बाकी दो इनकरेक्ट हैं, ठीक है। एक और चार मानेंगे, ठीक है, सॉरी एक और चार करेक्ट है, ये वाला इनकरेक्ट है। देख लेते हैं यहाँ पर क्या कारण थे यहाँ पर चरमपंथियों के डाउनफॉल के। तिलक को दोषी ठहराया गया था और छह साल के लिए उनको कारावास और एक हज़ार रुपये जुर्माने की सजा सुनाई गई थी, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ था कि उन्हें छह साल के लिए मांडले जेल भेज दिया गया था। अरबिंदो और बिपिन चंद्रपाल ने सक्रिय राजनीति से रिटायरमेंट लिया था कि ना कि लाला लाजपत राय ने, ठीक है। तो इस वजह से कथन नंबर दो गलत हो जाता है। लाला लाजपत राय विदेश के लिए रवाना हो गए थे। फिर चरमपंथी आंदोलन को बनाए रखने के लिए एक प्रभावी वैकल्पिक पार्टी का आयोजन करने में सक्षम नहीं हो पाए थे, ठीक है। नरमपंथियों को कोई लोकप्रिय आधार, सॉरी चरमपंथियों को यहाँ पर कोई लोकप्रिय आधार या समर्थन नहीं मिला था, खासकर युवाओं का समर्थन चरमपंथियों को नहीं मिला था।